सोफी सैनिटरी पैड की तरफ से घर वालों को मिल चुका है एक Sponsorship Task. ये Sponsorship Task काफ़ी ज़्यादा मज़ेदार था। एक जगह पर जो है तीन भाग्य में मतलब कि लड़का लोगों को बांटा गया था और तीन महिला सदस्य यानी कि तीन कंटेस्टेंट हैं जो कि लड़कियां हैं, यानी कि शिवानी, कृतिका और सना मकबूल। और ये सोफी की तरफ से सैनिटरी पैड है तो ऑफकोर्स लड़कियों के ही ये काम आता है। तो अब लड़के आखिरकार इसमें क्या करेंगे? काफ़ी अच्छे से ये जो Sponsorship Task था उसको डिज़ाइन किया गया था। और जैसे कि हर महीने पीरियड्स होते हैं लड़कियों को, उस वक्त जो है काफ़ी ज़्यादा मूड स्विंग्स होते हैं, काफ़ी सारी चीज़ों से उनको गुजरना पड़ता है, काफ़ी सारे क्रैम्प्स उनको होते हैं, बहुत सारी प्रॉब्लम्स होती है। इस चीज़ को तो भाई मैं बहुत अच्छे से समझ सकती हूँ और आप भी जो लड़कियाँ हैं वो भी बहुत अच्छे से समझ सकती हैं। आजकल लड़के भी इस चीज़ को बहुत अच्छे से समझते हैं, इस पेन को बहुत अच्छे से समझते हैं। तो अब जो है बदलाव हो रहा है, दुनिया में बदलाव हो रहा है। और घर में जो है जैसे ही मतलब कि ब्लाइंड्स, ब्लाइंड्स हटी, वैसी जो है जब सब लोग बाहर आ रहे थे तब मेरी नज़र पड़ी, मैंने बोला यार ये बंदा जो है ना लवकेश, ये सना मकबूल अगर थोड़ी सी टच भी हो जाए तब भी थोड़ा सा पीछे हो जाता है। अब इसको इससे रिलेटेड अगर कुछ बात बोलनी पड़ जाए तो आखिरकार ये बंदा कितना शर्माएगा। बट फिर भी इस बंदे ने जो है काफ़ी अच्छे से किया। वो एक तीन टेबल थे और तीन टीम बनी हुई थी, जो अरमान और रणवीर की एक टीम थी और नेजी और नेजी और साई केतन की एक टीम थी और तीसरी टीम जो है सी टीम जो थी वो थी लवकेश और विशाल की। तो टेबल के सामने ऊपर सामने जो है हीट पैड रखे हुए थे, सैनिटरी पैड रखे हुए थे, उनके पैकेट रखे हुए थे सोफी की तरफ से, फ्लावर्स थे और काफ़ी सारी मतलब कि खुशबूदार बॉटल्स, अलग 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 सब चीज़ें, चॉकलेट्स, टावल, टेडीज़, बहुत सारी चीज़ें थी जो कि लड़कियों को पैम्पर करने में बहुत ही ज़्यादा इस्तेमाल आती है और लड़कियां इस चीज़ से काफ़ी ज़्यादा रिलैक्स फील करती हैं। तो इनके पास दो मिनट का टाइम था, दो मिनट में इन लोगों ने सब चीज़ें ले ली। पर एक ऐसा था कि फुल एक्सपीरियंस, मतलब कि फुल एज वाले एक्सपीरियंस और बीच में मिडिल एज वाले और फिर उसके बाद छोटे बच्चे, छोटे लड़के, ऐसे जो है भाग में बांटे गए थे। और सच में यार इन लोगों ने, अरमान और रणवीर ने क्या कमाल का बुके बनाया। इन लोगों को तीनों को जो है दो मिनट में सब कलेक्ट करके बुके बनाना था और लड़कियों को आके जो है देखना था कि किसका बुके जो है सबसे अच्छा है और उसके बाद जो है अनाउंसमेंट करनी थी आपसी सहमति से। और फिर जो है वो जो टीम जीतेगी वो टीम जो है अपना गिफ्ट हैम्पर जो उन्होंने गिफ्ट बनाया सोफी की तरफ से वो अपनी फेवरेट महिला सदस्य को दे देंगे। अब जो है फेवरेट महिला सदस्य जो है वो तो कृतिका निकली और इन लोगों ने जो है इवन सना मकबूल ने सीधी क्लियर बात बोली और बहुत ही ज़्यादा डिसीजन जो है वो एकदम क्लियर था, सही डिसीजन था। पर इस बीच में जो इन लोगों ने किया ना, रणवीर ने काफ़ी अच्छा किया, बहुत ही अच्छे से, मतलब कि वो लड़कियों को समझता यार इतनी ज़्यादा एज हो गई है, क्या कमाल का उसने समझा है, हर एक चीज़ उसमें इंक्लूड रखी है। और इन लोगों ने ये अजीब से लोग जो विशाल और लवकेश है, इन्होंने अबे साले कुछ तो ले आता यार, कुछ तो तू लेके नहीं आया। इन्होंने टावल बिछाया, एक टैडी, एक चीज़, इनके पास चीज़ें ही नहीं थी कुछ ज़्यादा। बट इसमें मुझे काफ़ी अच्छी एक चीज़ लगी, विशाल ने बोला कि जो मतलब कि मैंने पाउच इसलिए नहीं लिया क्योंकि सोफ़ी जो सैनिटरी पैड है उसको हम छुपाना नहीं चाहते, इस चीज़ से हम जागरूक करना चाहते हैं लोगों को कि इसको छुपाना नहीं है, ये एक नेचुरल चीज़ है। बहुत ही अच्छा लगा। तो अब जो है इन लोगों ने डिसीज़न लिया, डिसीज़न लेने के बाद जो है रणवीर और अरमान जीत गए और इन दोनों ने जो है कृतिका को गिफ्ट हैम्पर दे दिया। सब लोग काफ़ी ज़्यादा खुश है। ये सब चीज़ें टास्क जो है ख़त्म हो चुका, पर इस टास्क में मज़ा बहुत आया। और सीरियसली यार, मतलब कि लड़के हो तो ऐसे हो कि लड़की को पैम्पर ज़रूर करे। जब उनको पीरियड्स होते हैं तब पैम्परिंग यार लड़की को बहुत चाहिए होती है। और एक्चुअली में मेरे जैसी लड़की, मेरे तो बाबा मूड स्विंग्स तो होते ही रहते हैं।